नरेशन, नरेशन क्या होता है? इसको डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट में बदलाता है, इसे बोलते हैं नरेशन या फिर Direct-Indirect स्पीच। जैसे Anil says we are ready, ठीक है, तो अनिल कहता है हम रेडी हैं, ये डायरेक्ट है तो इसको इनडायरेक्ट में बदलना है कि अनिल क्या कह रहा है, इनडायरेक्ट बनाना है इसको। इसके दो पार्ट होते हैं, रिपोर्टिंग वर्ब और Reported स्पीच। जो स्टार्टिंग में होता है रिपोर्टिंग वर्ब होता है और जो इन्वर्टेड कोमा में बंद होता है उसे बोलते हैं Reported स्पीच। इसका एक रूल है कि अगर रिपोर्टिंग वर्ब यानी कि जो स्टार्टिंग में है प्रेजेंट टेंस में हो, यानी कि ही सेज, या फिर फ्यूचर टेंस में हो ही विल से, किसी भी प्रेजेंट टेंस में ही इज सेइंग या he will be saying, present और फ्यूचर टेंस में हो तो स्पीच के टेंस में यानी कि रिपोर्टिंग स्पीच है जो आगे वाले के सामने जो भी टेंस है उसमें कोई चेंज नहीं होता। जैसे ही सेज, ये प्रेजेंट है, says I am working hard, वो कहता है मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ। ही सेज दैट, कोमा हट के दैट लग जाता है। He says that he is working hard, इसको इनडायरेक्ट बनाना है तो आई ही में चेंज हो जाता है कि वो कह रहा है, वो तो खुद को आई बोलेगा लेकिन हमारे लिए वो ही है तो हम उसे ही बोलेंगे। That he is working hard, जो हेल्पिंग वर्ब है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग लग जाएगी। जब सब्जेक्ट आई था तो उसके साथ एम लगा था, अब ही है तो इज लगेगा और कोई चेंज नहीं होता। राम विल से, अब ये फ्यूचर टेंस में है। I saw my teacher in the park, तो अब इसके टेंस में कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि ये फ्यूचर में है। जब भी प्रेजेंट या फ्यूचर हो, इसमें प्रेजेंट था इसमें फ्यूचर है तो टेंस वही रहता है। राम विल से दैट, अब राम क्या हमारे लिए तो ही है ना, he saw his teacher in the park, उसने खुद की टीचर देखी तो हम माई टीचर, हमारी टीचर नहीं है वो राम की है, his teacher in the park. He says the train will be late, वह कहता है कि ट्रेन लेट होगी। He says that the train will be late, वो कहता है कि ट्रेन लेट होगी। रिपोर्टिंग वर्ब अगर पास्ट टेंस में हो तो Reported स्पीच में फर्स्ट फॉर्म की जगह सेकंड फॉर्म, और अगर सेकंड फॉर्म है तो वो हैड प्लस थर्ड फॉर्म में बदल जाएगी। यानी कि रिपोर्ट, रिपोर्टिंग वर्ब में से होता है, अगर उसमें सेड है यानी कि सेकंड फॉर्म है, पास्ट है, तो Reported स्पीच में यानी कि जो इन्वर्टेड कोमा में बंद है उसमें अगर फर्स्ट फॉर्म है तो हम सेकंड लगाएँगे इनडायरेक्ट में, और अगर सेकंड फॉर्म है तो हम हैड प्लस थर्ड लगाएँगे। I said to the teacher, मैंने टीचर से कहा। Said to, said second form है यानी कि पास्ट है। I am sorry, I told, said to हमेशा टोल्ड में चेंज होता है, सेड सेकंड फॉर्म है तो ये सेकंड फॉर्म में ही चेंज होगा, सेड टू है तो टोल्ड में। I told the teacher that I was sorry, तो इसमें, अ, I am sorry तो मैंने कहा तो I was sorry कि मैं सॉरी था। अगर यहाँ पे राम होता, ही होता तो फिर हम इसे ही में बदलते। अब मैं, मैंने ही बोला है तो आई ही रहेगा। I said मैंने कहा I have been ill since Monday मैं मंडे से बीमार हूँ। I said said to होता तो हम टोल्ड में बदलते हैं, अब सेड है तो सेड ही रहेगा। I said that I had been ill since Monday have को फ़र्स्ट फॉर्म को सेकंड में बदल दिया हैड हो गया। He said to me said to हो गया टोल्ड में बदलेगा। You have done well he told me that I had done well have had में चेंज हो गया। He said उसने कहा I shall go there मैं वहाँ जाऊँगा। He said said का सेड रहेगा that he shall यहाँ पे ही है तो यहाँ पे भी ही बनेगा। He would go there shall की सेकंड फॉर्म शुड होती है, लेकिन वो चाहिए की तरह यूज़ होता है तो यहाँ पे वुड लगेगा। He would go there अगर कोई यूनिवर्सल ट्रुथ है या हैबिट है, यानी कि आदत है किसी की, या हिस्टोरिकल ट्रुथ है हिस्ट्री का कोई सच है तो एज it is रहेगा, सिर्फ़ कोमा इन्वर्टेड कोमा हटके दैट लगेगा। He said उसने कहा गॉड is great भगवान महान है यूनिवर्सल ट्रुथ है, ये सच्चाई है। He said that God is great बस दैट लग गया। The boy said लड़के ने कहा I take exercise daily ये उसकी आदत है कि वो डेली एक्सरसाइज करता है हैबिट है तो एज it is आ जाएगी। The boy said that he take exercise daily boy की बात हो रही है तो ही बॉय हमारे लिए ही है। The teacher said teacher ने कहा the first battle of Panipat was fought in 1526 कि पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में लड़ी गई। तो ये हिस्टोरिकल हिस्ट्री का, इतिहास का सच है कि पानीपत की लड़ाई इसी में ईयर में हुई थी। The teacher said that the first battle of Panipat was fought in 1526 Reporting questions अगर क्वेश्चंस है रिपोर्टिंग वर्ब को आस्क में चेंज करते हैं, यानी कि जो स्टार्टिंग में है सेड टू सेड कुछ भी लगाया हो तो आस्क में चेंज होएगा, और इसे दैट से नहीं इफ़ या वेदर यूज़ करके जोड़ते हैं। दैट की जगह इफ़ या वेदर लगेगा। और अगर स्टार्ट हो रहा है question what when where why which who how से तो इफ़ या वेदर लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसी से जोड़ेंगे। जैसे यानी कि जो इंटेरोगेटिव है, फिर वो असर्टिव सिंपल बन जाता है। क्वेश्चन वाला सिंपल बन जाता है। प्रेम सेड टू प्राण। प्रेम ने प्राण से कहा were you present at the meeting क्या तुम मीटिंग में प्रेजेंट थे, उपस्थित थे? प्रेम आस्क्ड ये क्वेश्चन है ना तो सेड टू आस्क्ड में बदल गया। आस्क्ड प्राण। प्रेम ने प्राण से पूछा इफ़ अब हम इसे इफ़ से जोड़ेंगे। If he had been present at the meeting I said to her मैंने उससे कहा do you want my help क्या तुम मेरी हेल्प चाहती हो? अब ये एक क्वेश्चन है तो सेड टू आस्क्ड में I asked her if she wanted my help He said to the old man उसने बूढ़े आदमी से कहा what do you want अब क्वेश्चन व्हाट से शुरू हो रहा है, और अगर what when where why which who how इनसे शुरू हो तो हम इफ़ नहीं लगाएँगे, इन्हीं से जोड़ेंगे। He asked the old man what what से शुरू है तो what he wanted कि वो क्या चाहते हैं। अगर रिपोर्टिंग एक्सक्लेमेशन है, ऐसे करके जो साइन होता है वो वाली है। रिपोर्टिंग स्पीच एक्सक्लेमेटरी हो तो रिपोर्टिंग वर्ब में एक्सक्लेम्ड यूज करते हैं, सेड वगैरह की जगह विश, अगर विश है तो विश, प्रेयर हो रही है तो प्रे, या फिर क्राई आउट, ऐसे वर्ड यूज होते हैं। जैसे she said, उसने कहा may you succeed my son, कि सफल हो मेरे बेटे, ठीक है। तो उसकी विश है, उसकी कामना है, तो she wished, सेड की जगह विश लगेगा। She wished that her son would succeed. बाकी सेम रूल रहेंगे पहले वाले। He said, उसने कहा अलास, अलास दुख में यूज करते हैं, जैसे हिंदी में बोलते हैं हाय। I am ruined, मैं बर्बाद हो गया। ही एक्सक्लेम्ड विद सोरो, उसने दुख के साथ एक्सक्लेम किया, या फिर खाली ही एक्सक्लेम्ड भी लिख सकते हैं दैट ही वॉज रुइंड, वो बर्बाद हो गया। रवि सेड हुर्रा, हुर्रा खुशी में बोलते हैं। We have won, हम जीत गए। Ravi exclaimed with joy, joy मतलब खुशी, उसने खुशी से एक्सक्लेम किया दैट they had won, वो जीत गए थे। She said, उसने कहा गुड बाय माय फ्रेंड, कि मेरे friend good bye. Good bye में हमेशा बेड यूज करते हैं। She bade her friend good bye. She ex, हाँ इसमें एक्सक्लेम्ड नहीं कर सकते अगर गुड बाय है तो। गुड बाय में हमेशा bade, she bade her friend good bye. अगर रिपोर्टिंग इंपेरेटिव है, इंपेरेटिव होती है जिसमें ऑर्डर दिया गया है, एडवाइस दी गया है या रिक्वेस्ट की गई है, उन, उन सेंटेंस को बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। तो सेड टू ऑर्डर में अगर ऑर्डर दिया गया तो ऑर्डर्ड, रिक्वेस्ट की गया तो रिक्वेस्टेड, कुछ पूछा गया तो आस्क्ड, एडवाइस सलाह दी गई है तो एडवाइस यूज करेंगे। जो इंपेरेटिव वर्ब है उसके साथ टू लग जाएगा, ठीक है, जो भी वर्ब आई है उससे पहले टू लगेगा। जैसे the teacher said to the boy, teacher ने बॉय से कहा शट द डोर। टीचर है तो वो ऑर्डर भी कर सकते हैं, हम आस्क भी लगा सकते हैं और ऑर्डर भी। The teacher ask the boy या फिर the teacher order the boy to shut the door. Shut यहाँ पे वर्ब थी तो इससे पहले टू लग गया, दैट की जरूरत नहीं है इंपेरेटिव में। Ram said to Shyam, Ram ने श्याम से कहा please go to the station with me, please मेरे साथ स्टेशन चलो। प्लीज है यानी कि रिक्वेस्ट कर रहा है वो। Ram requested Shyam to go, that की जरूरत नहीं है, वर्ब है इसमें गो, तो गो से पहले to, to go to the station with him. He said to me, उसने मुझसे कहा trust in God and do the right, भगवान पे विश्वास रखो और जो सही है वो करो। उसने सलाह दी है, ही एडवाइज्ड मी, एडवाइस दी है। टू ट्रस्ट इन, ट्रस्ट है इसमें वर्ब तो इससे पहले टू लगेगा। To trust in God and do the right. The boy said papa forgive me this time, पापा तो वो रिक्वेस्ट ही कर रहा होगा। बॉय ने कहा पापा, पापा फॉरगिव मी, मुझे माफ कर दीजिए, दिस टाइम, इस बार। The boy requested his papa to forgive, forgive यहाँ पे वर्ब है फॉरगिव, तो to forgive him that time, this time that time में चेंज होएगा क्योंकि उस टाइम की बात हो रही है।